Hello everyone, I am Ankitab और इस वीडियो में हम वन पॉइंट प्रेस्पेक्ट्ट्व के बारे में बात करेंगे उससे पहले हम प्रेस्पेक्ट्ट्व समझ लेते हैं कि प्रेस्पेक्ट्ट्व क्या होता है अगर इसका angle हम change कर देते हैं, ऐसे कर देते हैं, तो हमें इसके नीचे का हिस्सा भी दिखाई देने लगेगा, अगर उपर से देखते हैं, तो इसके उपर का हिस्सा भी दिखाई देने लगेगा, तो जैसे हम अपने object का angle change करेंगे, वैसे वो हमें अलग-अलग तरीके से दि इसके हल्प से हम अपने ड्राइंग में 3D Depth कर सकते हैं इसमें सारी चीज़े एक पॉइंट के तरफ आती हुई दिखा देगी जैसे कि इसमें हम किसी लंबे कॉरिडोर के या किसी लंबे सड़क के इंड तक हम देख पा रहे हैं ऐसा Depth क्रिएट कर सकते हैं और प्रैस्पेक्टिव 1-9, 2-3 , 4-or-5 but इतना ज़्यारा फिर इतना ज्यारा अब यूज में नहीं आता है आर्टमें को ज्यारा तखर अर्किटेक्टहों की यूज करताहें हमें basically one point और two point तक सीखने की जरूर अचा है उससे जादा अगर इसमें आगे तक perspective सीखना चाहते हैं तो आप three point four point तक जा सकते हैं पर वो काफी बाद में आता है बिंडिंग में हमें one point और two point तक समझने की जरूर था तो एस वीडियो में हम one point perspective को practically करते हैं सो start करते हैं one point perspective में हम एक point देंगे इसे कहते हैं vanishing point और यही है यही है वो point जिसके तरफ हमें सारी चीजे आते हुए दिखानी है जैसे कि इधर कोई box रखा हुआ है तो कोई भी object हो वो एक box में आ जाएगा तो हम box simple होता है स्टार्टिंग में समझने के लिए तो हम पहले box पर ही समझेंगे और अब हमें line लेने हैं इस box से उस point के तरफ हमें सारे line उस point से मिला लेने हैं और box कितना बड़ा होगा या कितना छोटा होगा उसके लिए हम यह जो vertical और horizontal line होते हैं यह हम अपने according ले सकते हैं और यह हमें सीधा ही लेना है क्योंकि maximum लोग इसे टेड़ा ले लेते हैं जिसके वज़े से यह गलत हो जाता है तो वह हमें सीधा ही लेना है अब जैसे यह box नीचे है तो इसके उपर का हिस्सा हमें दिखाई देगा इसको भी हम point से मिला लेंगे पर उपर का हिस्सा कितना हमें दिखाई देगा वो हम अपने according रख सकते हैं कि कितना बड़ा हमें box चाहिए और यह horizontal और vertical line यह हमें सीधा ही लेना है क्योंकि यह पर हमें confusion होता ही होता है और हम इसे भी टेड़ा ही ले ले box side में रखा हुआ है तो इसके side का हिस्सा हमें कितना दिखाना है यह हम अपने according रखेंगे और box cube हो square हो कोई भी सेब का हम box ले सकते हैं उस पर practice कर सकते हैं बस one point perspective में यह होता है कि सारे box हो या फिर तो object कुछ भी हो वो उस point के तरफ आते हुए हमें दिखानी होती है और फिर बाद में हम यह extra line erase कर सकता है यह हमें इतना practice कर लेना है कि फिर बाद में हम imagination से कर सके कि मान लीजिए इधर point है तो हम imagination से उसी direction में अपने line को लेंगे imagination करके हमें यह point लेने की ज़रूरत नहीं हम मान लेंगे यहां पर point है और हमें इस direction में ही इस angle में ही अपने box को बनाना है या फिर तो कोई भी object हो उसका angle हमें इस side लेना है यह बहुत practice करने के बाद वो हो जाता है पर starting में हमें यह कई बार करके ऐसे box पर practice करनी है तक हमारे दिमाग में एक दम चप चाहिए